जय हिंद छात्रों, मैं Ishar Ahmad Competition Community के इस Question Session प्रोग्राम में आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि इसी प्रकार आप कंटिन्यू हैं, कंटिन्यूटी आपकी बरकरार है और साथ में एक युद्ध स्तर पर तैयारी कर रहे हैं। जैसा कि हमेशा एक विशेष व्यक्ति पर, एक विशेष पर्सनालिटी पर चर्चा करते हैं, देन उसके बाद हमारा सेगमेंट चालू होता है। और याद रखिएगा, आज से हमारा मध्यकालीन भारत इतिहास, मध्यकालीन भारत का इतिहास प्रारंभ हो रहा है और उसे जो है हम अच्छी तरह से देखेंगे और जो है उसके प्रश्न जो पूछे गए हैं और जो पूछे जा सकते हैं उन सारे तथ्यों को देखेंगे। तो उससे पहले याद रखें कि जॉर्ज वॉशिंगटन के बारे में अगर जाने तो जॉर्ज वॉशिंगटन जो है संयुक्त राज्य अमेरिका के पहले राष्ट्रपति रहे हैं और इनका जो दृष्टिकोण है मेहनत के ऊपर, मेहनत पे जो इनका जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो किस प्रकार से है, तो आइए देखते हैं कि जिस अंतरात्मा, जिसे अंतरात्मा कहते हैं अपने हृदय में उस दिव्य सॉरी क्षमा चाहूँगा थोड़ा, जिसे अंतरात्मा कहते हैं अपने हृदय में उस दिव्य चिंगारी को जिंदा रखने के लिए या जिंदा रखने के लिए, जिंदा नहीं होगा यहाँ जिंदा होगा, रखने के लिए मेहनत करो। याद रखिएगा कि कभी भी किसी भी क्षेत्र में, मान के चलिए हमारा मुख्य उद्देश्य है प्रतियोगी परीक्षाओं से सारे कंसेप्ट को रिलेट करना, तो प्रतियोगी परीक्षाओं में अगर देखा जाए कि अगर निरंतरता बना बरकरार रखनी है तो हमें मेहनत से अपनी जो है निरंतरता बरकरार रखनी होती है और साथ में जो है एक Smart Study बेस पे क्विक रिवीजन फॉर्मेट में सारी चीज़ों को करते हुए चलना होता है। तो आशा करता हूँ इतनी बातें आप लोग को समझ में आई होगी और हमारा मुख्य उद्देश्य होना चाहिए एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस, क्योंकि हमें एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस पाना है मतलब पाना है। तो आइए आगे बढ़ते हैं। हमारा विषय है मध्य का भारत का इतिहास और भारत का इतिहास जो हमारा विषय है जिसमें हम देखने वाले हैं मध्यकालीन पोर्शन। मध्यकालीन, इससे पहले हम प्राचीन भारत का इतिहास पढ़ रहे थे, अब जो है मध्यकालीन भारत के इतिहास की ओर हम आगे बढ़ते हैं। मध्यकालीन भारत के इतिहास में क्या देखेंगे, सबसे पहले हम देखेंगे दिल्ली सल्तनत के बारे में, उसके पश्चात जो है बागी राजवंशों के बारे में पढ़ेंगे, क्योंकि दिल्ली सल्तनत से हमेशा जो है प्रश्न देखने को मिलते हैं। अब ये दिल्ली सल्तनत कैसे स्थापित हुई, कैसे अपने प्रभुत्व में आई और कौन-कौन से वंश इसमें आए, इसके बारे में हम चर्चा करने वाले हैं। तो यहाँ देखिए कि दिल्ली सल्तनत में हम गुलाम वंश के बारे में पढ़ेंगे। गुलाम वंश से तात्पर्य यह है कि गुलामों का जो वंश जो है वो किस प्रकार भारत में आया। तो याद रखिएगा छात्रों, आइए नक्शे की ओर चले और एक कहानी बनाते हैं। कहानी बनाते से तात्पर्य की कहानी याद रखते हैं और कहानी याद रखने के साथ हमें यह याद रखना है कि उसमें जो प्रतियोगी परीक्षाओं से पूछे जाने वाले तथ्य हैं उन्हें याद रखना हमारे लिए अनिवार्य है। तो चलिए एक छोटी सी बात याद रखना है, ग्यारह सौ इक्यानवे, क्या याद रखना है, ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी, इलेवन नाइन्टी वन बीसी, ठीक है। तो इलेवन नाइन्टी वन बीसी में हम देखें कि आपका इस समय एक युद्ध हुआ जिसका नाम आप अच्छी तरह से अगर आप कुछ थोड़ी थोड़ा बहुत अगर पढ़े होंगे प्रतियोगी परीक्षाओं के बारे में तो याद रखिएगा तराइन का प्रथम युद्ध किसके किसके बीच हुआ? मोहम्मद गौरी के बीच में और आपका पृथ्वीराज चौहान या पृथ्वीराज तृतीय के बीच में हुआ। तो याद रखिएगा छात्रों कि पृथ्वीराज चौहान जो है आपका किस तरफ, किस क्षेत्र में शासन कर रहे थे? आपका राजस्थान और आपका हरियाणा के कुछ नीचे वाले क्षेत्र में प्रशासन कर रहे थे, जो कि चौहान वंशों की आपका, तो चौहान वंशों के आपका क्षेत्र था, यानी चौहान वंश वहाँ स्थापित था। मैंने बताया कि गुप्त काल के बाद जो है छोटे-छोटे राजवंशों में आपका विभक्त हो गया भारत का जितना भी है प्रशासन, ठीक है, शासन। उसके पश्चात याद रखना है कि अफगानिस्तान से एक जो शासक है जिसका नाम है मोहम्मद गौरी, वो आक्रमण करता है पृथ्वीराज चौहान के ऊपर ग्यारह सौ इक्यानवे में, जिसका नाम है आपका तराइन का प्रथम युद्ध। और इसमें तराइन के प्रथम युद्ध में पृथ्वीराज चौहान जीत जाते हैं अपनी योग्यता से, अपनी बल और शक्ति से आपका पराजित कर देते हैं किसे? मोहम्मद गौरी को। और मोहम्मद गौरी को पराजित करके वापस भेज देते हैं। लेकिन एक विडंबना फिर आ जाती है सामने। अब इसके बाद की कहानी कुछ इस प्रकार से है छात्रों की, ये वाला क्षेत्र दिखाई दे रहा है तो इसके कलीग ही इसके जो आपका समकालीन शासक थे जिसका नाम था जयचंद। क्या नाम था? जयचंद। और जयचंद ही जो है हमारे, मैं बार-बार बताता हूं कि आपका कोई भी बाहरी आक्रमणकारी या कोई भी बाहर, बाहरी शासक जो अपने साम्राज्य विस्तार के लिए कहीं आक्रमण करता है, उसका मुख्य उद्देश्य ये होता है कि वहाँ की स्थिति कैसी है। वहाँ की स्थिति से तात्पर्य ये है कि आपका वहाँ के लोग कैसे हैं, वहाँ के लोगों के बारे में जानकारी होती है, तभी जो है वो आक्रमण करने का आपका सोचता है, ताकि जो है आप वहाँ पहुँचे तो हम क्या-क्या कर सकते हैं, वहाँ के लोगों की, वहाँ के, वहाँ के निवासियों की मेंटेलिटी किस प्रकार है। तो आपका इसी का ही आपका समकालीन शासक था जिसका नाम था जयचंद। और जयचंद जो है वो आपका साथ दे देता है किसका? मोहम्मद गौरी का। और मोहम्मद गौरी के साथ साठगांठ बना लेता है। और उसके बाद मोहम्मद गौरी जो है आपका आक्रमण करता है फिर से ग्यारह सौ बयानवे में, वहीं कहाँ जहां तराइन का प्रथम युद्ध हुआ था वहीं क्या होगा आपका तराइन का द्वितीय युद्ध। और ग्यारह सौ बयानवे में वो आक्रमण करता है और आक्रमण करने के पश्चात जो है पृथ्वीराज चौहान को पराजित कर देता है। अब इसकी वजह के बारे में जानें। याद रखिएगा छात्रों, इसमें कुछ एक थोड़ा सा प्रेम प्रसंग की बात होगी जिसमें आप ये समझ सकते हैं कि पृथ्वीराज सॉरी आपका जयचंद की बेटी थी जिसका नाम था संयोगिता। और संयोगिता जो है वो कहीं ना कहीं पसंद करती पृथ्वीराज चौहान को, और पृथ्वीराज चौहान जी भी जो है आपका पसंद करते थे किसे? संयोगिता को। तो संयोगिता और पृथ्वीराज चौहान के इस प्रेम प्रसंग के बारे में पता चला किसे? जयचंद को। और जयचंद ने जो है किसी न किसी प्रकार के ईर्ष्या से, किसी न किसी प्रकार के आपके आ, मतलब चिढ़ से जो है आपका एक समारोह आयोजित किया, और समारोह आयोजित किया जिसमें उसमें आपका आपका था संयोगिता का स्वयंवर। जैसे आप देख सकते हैं टीवी में अभी दिखाई देगा मीका सिंह का भी जो है आपका स्वयंवर आ रहा है, ठीक है। देखने मत भिड़ जाना भाई, मुझे थोड़ा ऐसी थोड़ा लंच वंच के दौरान जो है मैं टीवी की तरफ नज़र पड़ गई थी तो देखा था, ठीक है। देखने मत भिड़ जाना, प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करना है, ठीक है। तो आइए वापस कहानी की ओर। तो स्वयंवर रचा गया और स्वयंवर में जो है आपका कहीं ना कहीं जयचंद जयचंद जो है वो पृथ्वीराज चौहान से ईर्ष्या करता था, क्योंकि पृथ्वीराज चौहान की अपने आप में एक शान है कि अगर अभी भी आप देखें तो पृथ्वीराज चौहान के बारे में चर्चा होए तो उनके भाले की, उनकी डाइट की, उनकी पर्सनैलिटी की चर्चा हमेशा होती है, ठीक है, बच्चों के बीच में। और जो ज़्यादा उनके बारे में अगर शोध की है तो उनके बारे में जो है आप देखेंगे तो इस प्रकार की चर्चा आपको देखने को मिलेगी। और नहीं हुई होगी तो बिल्कुल जानिएगा, क्योंकि हमारे भारत के बहुत ही प्रसिद्ध जो है आपके आ, मतलब क्या रहे हैं, पर्सनालिटी रहे हैं, राजा रहे हैं, ठीक है। बहुत सारे सीरियल भी उनके नाम से बने हैं, देखने मत भिड़ जाना भाई। चलो वापस कहानी की तरफ आए तो कहानी की तरफ वापस आते हैं तो जयचंद ने समारोह आयोजित किया किसका, स्वयंवर का, और पृथ्वीराज चौहान की प्रतिमा रख दी वहाँ। तो संयोगिता जो थी वो क्या करी, अपना वरमाला को ले जाके सीधा मूर्ति में पहना दी पृथ्वीराज चौहान में के मूर्ति में, और बाद में जो है पृथ्वीराज चौहान संयोगिता के साथ विवाह कर लेते हैं और अपना जीवन दिनचर्या अच्छी तरह से बनाना चलाते रहते हैं। लेकिन यहाँ एक बात होती है कि आपका कहीं ना कहीं अपने दामाद को, अपने बेटी के पति को पराजित करने के लिए या नीचे दिखाने के लिए उसने कि कि उन्होंने मतलब कि जयचंद ने किसका साथ दिया आपका, मोहम्मद गौरी का। और मोहम्मद गौरी ये अच्छी तरह से जान गया था कि पृथ्वीराज चौहान के क्षेत्र में आक्रमण करने के लिए क्या-क्या कमजोरी उसे जो है दिखाई दे रही है या आप देख सक रहा है वो, तो सारी चीज़ों को आप अपना मेज़र कर लेता है, अच्छी तरह से पता कर लेता है और आक्रमण करता है और दूसरे तराइन के युद्ध में पृथ्वीराज चौहान को हरा देता है। लेकिन जैसे को तैसा कर्मा बहुत ही बिलीव, <laughs> मतलब कर्मा से कर्म जैसा कर्म करेगा वैसा पाएगा, तो उसी के अनुसार आपका एक युद्ध और याद रख सकते हैं, ग्यारह सौ चौरानवे में हुआ आपका चंदावर का युद्ध, नोट कर सकते हैं या सीधा बैठे बैठे याद कर सकते हैं अपने मोबाइल स्क्रीन में। तो चंदावर के युद्ध में जयचंद जयचंद के ऊपर मोहम्मद गौरी आक्रमण करता है और मोहम्मद गौरी जो है आपका इस क्षेत्र में पूरी तरह से आपका विजित हो जाता है, जीत जाता है और अपने क्षेत्र में रख लेता है। अब यहाँ एक और कहानी देखो, यहाँ की मेंटालिटी समझिएगा और बाहर के लोगों की मेंटालिटी समझिएगा। बात कुछ इस प्रकार से है छात्रों कि मोहम्मद गौरी का एक गुलाम था जिसका नाम था कुतुबुद्दीन ऐबक। क्या नाम था? कुतुबुद्दीन ऐबक। अब हम गुलाम वंश की ओर आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है। यहाँ बात आ गई गुलाम की। अभी तक के तो ये देखा कि कैसे उसने आक्रमण किया और मैंने बताया भी कि किसी भी क्षेत्र में बाहरी आक्रमणकारी अगर आक्रमण करता है तो वहाँ के व्यक्तियों का, वहाँ के नागरिकों का, वहाँ के शासकों की सोच पे ही आधारित होता है कि कोई उनके ऊपर प्रशासन कर सकता है या नहीं कर सकता। वो वही पृथ्वीराज चौहान है जिसने जिसने जो है ग्यारह सौ इक्यानवे में प्रथम तराइन के युद्ध में मार के भगा दिया था, लेकिन किसी ने साथ दे दिया, जयचंद जैसे शासकों ने हमारे थाली में ही छेद था और बाद में जो है मोहम्मद गौरी क्या हो जाता है, सफल हो जाता है। तो आइए कहानी की ओर कि मोहम्मद गौरी का एक गुलाम था जिसका नाम था कुतुबुद्दीन ऐबक, और कुतुबुद्दीन ऐबक ने मोहम्मद गौरी की पुत्री के साथ जो है आपका प्रेम प्रसंग स्टार्ट किया। अब उस प्रेम हो जाता है उसे, किसे, कुतुबुद्दीन ऐबक को मोहम्मद गौरी की पुत्री के साथ। अब मोहम्मद गौरी जो है वो थोड़े से क्या हो गए, गुस्से में आ गए। और गुस्से में आ गने के पश्चात क्या किया उन्होंने, आपका उसे परास्त करने का सोचा। लेकिन वहाँ मानसिकता ये आती है कि उन्होंने सोचा कि आपका अगर मैं इसी प्रकार करूँगा तो मेरा भी जो है प्रशासन, शासन, मेरा प्रभुत्व जो है वो कहीं ना कहीं प्रभावित होगा। वो चुपचाप अपनी पुत्री का विवाह, पुत्री का नाम याद नहीं आ रहा है, तो पुत्री का विवाह जो है आप किसके साथ करा देता है, कुतुबुद्दीन ऐबक से। और देखा कि कुतुबुद्दीन ऐबक मेरा गुलाम है, कुछ कुछ क्षेत्र में जो है वो मेरा कार्य करता है, तो उसे पूरा भारत का उत्तर पश्चिमी क्षेत्र जो है आपका दे देता है कि जाओ भाई यहाँ जो है प्रशासन करे। तो आशा करता हूँ इतना समझ में आया होगा। और भारत में जो है आपका प्रभुत्व प्रारंभ होता है किसका, गुलाम वंश का। तो गुलाम वंश का पहला शासक कौन है, कुतुबुद्दीन ऐबक। आइए अब हम आगे कंटेंट की ओर बढ़ते हैं। तो ये क्या हो गया, कोई बात नहीं, <clears throat> स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ देखिए दिल्ली सल्तनत में क्या क्या पढ़ना है हमने, जैसे कि मैंने बताया कुतुबुद्दीन ऐबक ने क्या किया, गुलाम वंश की स्थापना की, खिलजी वंश पढ़ेंगे, तुगलक वंश पढ़ेंगे, सैयद वंश पढ़ेंगे, फिर उसके बाद लोधी वंश पढ़ेंगे, तो हमारा क्या कंप्लीट हो जाएगा, दिल्ली सल्तनत। आशा करता हूँ इतनी बातें आप लोग को समझ में आई होगी। इनका जो है आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या आप इसे यहीं बैठ के फुल्ली कंसंट्रेशन के साथ जो है याद कर सकते हैं। पहले क्या है आपका गुलाम वंश, फिर उसका देखने को मिलेगा खिलजी वंश, फिर तुगलक वंश, फिर सैयद वंश, फिर लोधी वंश। तो आशा करता हूँ इतनी बातें आप लोग को समझ में आई होगी कि इस सीक्वेंस में हमें पढ़ना है और इससे जो प्रश्न पूछे जा सकते हैं और जो पूछे जा पूछे जा सकते हैं, जो पूछे गए हैं उन सारे तथ्यों को हम देखेंगे। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ देखिए कि दिल्ली सल्तनत में गुलाम वंश के शासकों के बारे में क्या क्या पढ़ना है हमें। सबसे पहले देखिए कि आपका कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में पढ़ेंगे। कुतुबुद्दीन ऐबक जो था शासक था, लेकिन इसने लाहौर अपनी राजधानी रखी। आगे मैं अच्छी तरह से चर्चा करेंगे, लेकिन याद रखिएगा कि अगर पहला शासक बोले तो आपका कौन है, कुतुबुद्दीन ऐबक। उसके बाद यहाँ देख सकते हैं इल्तुतमिश के बारे में पढ़ेंगे। इल्तुतमिश भी जो है कुतुबुद्दीन ऐबक का ही गुलाम था, और गुलाम होने के साथ साथ याद रखिएगा कि इसे ही जो है आपका गुलामों का गुलाम कहा जाता है, क्योंकि गुलाम पहले कौन था, कुतुबुद्दीन ऐबक। उसका गुलाम कौन है आपका, इल्तुतमिश। तो गुलामों के गुलाम किसे कहा जाता है, तो इल्तुतमिश से कहा जाता है। प्रश्न पूछा गया है, ठीक है। उसके बाद है रजिया सुल्ताना के बारे में पढ़ेंगे कि प्रथम महिला शासिका दिल्ली सल्तनत में कौन थी, तो आपका प्रथम महिला शासक कौन थी आपका, रजिया सुल्ताना। उसके बाद गयासुद्दीन बलबन के बारे में बारे में पढ़ेंगे, ये भी अपना एक प्रभुत्व रखते हैं, रखते हैं लौह की नीति, पाबोस, सिजदा प्रथा, जिल्ले इलाही, जितने सारी चीज़ें देखने को मिलती है ये बलबन में मिलेगा। फिर उसके बाद कैकुबाद और क्यूमर्स का उतना प्रभुत्व नहीं रहा, मैंने बार बार बताया कि अंतिम शासक जो होते हैं वो कुछ काम के नहीं होते हैं। आगे बढ़ते हैं, आइए। <clears throat> तो यहाँ मैंने बताया था कि जिस प्रकार से कि इस प्रकार से युद्ध हुआ था, उसको याद रखना है। ग्यारह सौ इक्यानवे आपका तराइन का प्रथम युद्ध मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच में पृथ्वीराज चौहान जीत गए। फिर उसके बाद याद रखना है कि आपका तराइन का द्वितीय युद्ध ग्यारह सौ बयानवे में पृथ्वीराज चौहान हार गए और आपका मोहम्मद गौरी जीत गया जयचंद को फिर से, जयचंद की वजह से, और जयचंद को फिर परास्त कर दिया ग्यारह सौ चौरानवे के चंदावर के युद्ध में पृथ्वी आपका मोहम्मद गौरी ने। ठीक है, आशा करता हूं इतना समझ में आया होगा। तो गुलाम वंश के बारे में चर्चा करें तो गुलाम वंश जो है 1206 से 1290 तक के चला है। ये 1210 लिखा है यहाँ, क्षमा चाहूंगा। कहाँ से चालू हुआ, 1206 से आपका 1200, मैं भी लिख दे रहा हूँ 10 क्या भाई, ठीक है, 1290 तक के चला, ठीक है। संस्थापक, हाँ, कुतुबुद्दीन ऐबक का अगर शासनकाल देखें तो आपका 1206 से 1210 ईस्वी रहा है, ठीक है। ऐसी इस प्रकार से कंटेंट में करने इसे लिखा है, तो आशा करता हूँ इतनी बातें समझ में आई होगी। अब देखते हैं कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में। तो कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में याद रखना है छात्रों कि कुतुबुद्दीन ऐबक ने दिल्ली राजधानी नहीं लाई। जब उसे दहेज में एक उपहार में मिला आपको भारत का उत्तर पश्चिमी एरिया, तो आप लाहौर में रह के ही उसने प्रशासन किया 1206 से 1210 तक के। और याद रखना है कि इसने अपना खुतबा नहीं करवाया, अपनी खिलहत नहीं ली, अपना सिपह सलार और मालिक मलिक के रूप में जो है प्रशासन किया। अब मैंने एक वर्ड कहा खुतबा और आपका खिलत के बारे में या खिलाफत के बारे में, तो आसानी से समझें कि जो मुस्लिम गुरु होते हैं वो जो है किसी भी शासक को क्या देते हैं आपका अपना खिलाफत, कि आप जो है वहाँ शासन कर सकते हैं, ठीक है, उनके क्राइटेरिया के अकॉर्डिंग, ठीक है, कि वो आपका अच्छी तरह से प्रशासन कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे, या उन्हें जो है आपका सारे गुण पता है कि नहीं है, ठीक है। तो इस प्रकार से वो खिलाफत देते हैं। तो खिलाफत देने का तात्पर्य यह है कि उपाधि प्रदान करना, और जो है आपका खुतबा से तात्पर्य यह है कि किसी जैसे आप मूवी देखे होंगे, ठीक है, बाहुबली देख लें, तो उसमें जो है आपका आ, मतलब क्या करता है, बाहुबली आता है, हमरे तो बाहुबली यानी मैं बाहिष्मती की साम्राज्य की ऐसे करके शपथ लेता है ना, तो वही शपथ जो है मतलब किस प्रकार से सारे आपका साम्राज्य के हिसाब से जो है आपका खुतबा पढ़वा देना, कहाँ, एक धर्म स्थल में, उसे जो है कहा जाता है खुतबा। तो जो है मूवी देखने मत भिड़ जाना भाई, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। तो सिपा सलार और आपका मलिक के रूप में इसने जो है आपका शासन किया। 1210 ईस्वी में चौगान खेलते हुए, चौगान क्या होता है, घोड़े में बैठ के पोलो जैसा गेम होता है, उसे खेलते खेलते जो है आपका गिर गए और गिरने के पश्चात इनकी मृत्यु हो गई, ठीक है। तो आपका इसे याद रखना है। <clears throat> Then उसके बाद इनका मकबरा अगर देखा जाए तो कहाँ है, लाहौर में है। अब जो है आगे बढ़ते हैं कि इन्होंने क्या क्या किया और इनके क्या क्या जो है इनके प्रसिद्ध है। तो याद रखिएगा ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, शेख ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की स्मृति में इन्होंने दिल्ली में कुतुब मीनार का निर्माण प्रारंभ किया। लेकिन कंप्लीट किसने किया, तो कंप्लीट किसने किया आपका आपका इल्तुतमिश ने। इसके बाद जो शासक आता है, तो यहाँ जो है कुतुब मीनार देख रहे हैं दिल्ली में किसने जो है स्टार्ट किया, तो कुतुब मीनार की स्थापना मतलब स्थापना मतलब स्टार्ट किया किसने, आपका कुतुबुद्दीन ऐबक ने। और आपका कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद, कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद भी दिल्ली में है, जिसकी स्थापना जो है, जिसका निर्माण जो है इसी ने कराया। और सामने में अगर कहा जाएगा कि उसके एक अलाई दरवाज़ा नाम का एक दरवाज़ा है, उसका निर्माण अलाउद्दीन खिलजी ने कराया। जो वहाँ अलाउद्दीन खिलजी के बारे में पढ़ेंगे तो उस समय हम देखेंगे, ठीक है। उसके बाद है आपका, है ना, तो दिल्ली में जैन मंदिर को तोड़वा के बनाया था उसने। फिर उसके बाद है ढाई दिन का झोपड़ा। ढाई दिन का झोपड़ा याद रखिएगा कहाँ है, अजमेर में है। अजमेर के आप आपको पता होगा कि ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का मतलब दरगाह है और दरगाह के आगे ही जाएंगे तो आपका मिलेगा आपको ढाई दिन का झोपड़ा। बहुत ही मनमोहक और बहुत ही सुंदर तरीके से इसे तराशा गया है और आपका बहुत ही अगर कहा जाए कि भारतीय स्थापत्य कला का अगर कोई बहुत विशेष उदाहरण के रूप में अगर देखा जाता है तो आपका कौन सा है, ढाई दिन का झोपड़ा, ठीक है। यह एक मस्जिद है, ठीक है। वर्तमान में दरबारी कवि कौन थे, हसन निजामी, जिसने आपका रचना किया ताजुल मासरी लिखा है, लेकिन याद रखिएगा ताजुल नासरी है जो इसका <coughs> अनुवाद है। तो आपका क्या कहा मैंने, इनके जो है आपके दरबारी कवि थे हसन निजामी। हाँ, और एक यार याद रखना है, एक बात और याद रखना है कि आपका मिनासुस सिराज नाम के एक दरबारी कवि इनके रहे हैं, जिन्होंने क्या किस पुस्तक का आपका लेखन किया है, तो आपका तबकाते नासरी का इन्होंने क्या किया है, आपका प्रतिपादन किया है, लिखा है। तो ये इससे प्रश्न सीधा पूछा जाता है, ठीक है, वनडे एग्जाम में आपको देखने को मिलेगा। आगे बढ़ते हैं छात्रों कि कुतुबुद्दीन ऐबक की उपाधि क्या क्या है। बहुत दान करता था इसीलिए इसे लाख बख्श कहा जाता है, हातिम कहा जाता था इसलिए हातिम मतलब होता है दयालु, दयावान और जो है आपका अच्छा व्यक्ति, इस प्रकार से याद रख सकते हैं। और कुरान खान कहा, कुरान खा कहा जाता था क्योंकि कुरान पढ़ने में ये बहुत महारत हासिल करे थे, कुरान का हाफिज था, इसलिए जो है आपका इसे आपका कुरान खा की उपाधि दी, दी गई। लेकिन याद रखिएगा मोहम्मद गौरी ने इसे चंद्रमुखी की उपाधि दी थी, इससे भी प्रश्न पूछा जा सकता है। आगे बढ़ते हैं। अब एक शासक आता है इल्तुतमिश, जो कि कुतुबुद्दीन ऐबक का गुलाम था। अब यहाँ फिर एक झोल हो गया, झोल हो गया से तात्पर्य यह है कि आपका यहाँ जो है कुतुबुद्दीन ऐबक की एक पुत्री थी जिससे प्रेम करने लगा कौन, आपका इल्तुतमिश। और इल्तुतमिश जो है आपका विवाह कर लेता है। एंड ऑफ द डे क्या हुआ कि उसने भी जो है समझदारी से किसका विवाह करा दिया आपका इल्तुतमिश के साथ अपनी पुत्री का, ठीक है, पुत्री का नाम याद नहीं आ रहा है, ठीक है, तो याद रखना, पूछा भी नहीं जा सकता प्रश्न। तो आपका इल्तुतमिश से विवाह करा दिया, और जब इल्तुतमिश से इसका विवाह करा दिया तो Iltutmish end of the day क्या हो जाएगा, प्रशासक हो जाएगा ना दिल्ली सल्तनत का। तो दिल्ली सल्तनत का पहला प्रशासक अगर किसे कहा जाए, क्यों? क्योंकि इसी ने ही दिल्ली को अपनी राजधानी बनाई थी। क्लियर है? तो पहला शासक बोलेगा तो कुतुबुद्दीन ऐबक, लेकिन लाहौर से वो जो है आपका क्या कर रहा था, सुपरविजन कर रहा था सारी चीजों का। लेकिन आपका दिल्ली को किसने राजधानी बनाया, तो इल्तुतमिश ने दिल्ली के, दिल्ली को राजधानी बनाया। और याद रखना है छात्रों कि ये आपका इल्तुतमिश दिल्ली, दिल्ली संस्था, दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक माना जाता है। क्लियर है? अब देखो इसमें एक बात समझने वाली है, मोहम्मद गौरी ने कितने गुलाम नियुक्त किए ये तो मैंने आपको बताया नहीं, तो याद रख लीजिएगा मोहम्मद गौरी ने टोटल तीन गुलाम नियुक्त किए थे। कौन कौन सा? एक था आपका कुतुबुद्दीन ऐबक, एक का नाम था कुबाचा और एक का नाम था यालदोज। क्या नाम था? यालदोज। पहले का नाम ऐबक, दूसरे का नाम ऐबक के बारे में पढ़ा कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में, फिर उसके बाद एक था आपका यालदोज और एक था कुबाचा। तो ऐबक, यालदोज, कुबाचा। अब ऐबक को तो शासन मिल गया था, ठीक है, तो यालदोज और कुबाचा को कहीं ना कहीं एक प्रकार से अंदर में अवहेलनाएं पैदा हुई होगी, भाई हमें तो कुछ नहीं मिला, ठीक है, हम भी तो गुलाम है, वो गुलाम होके जो है इतने बड़े क्षेत्र का प्रशासक हो गया।
तो ये लोग आक्रमण ऐबक के ऊपर नहीं किए, ये लोग आक्रमण किए किसके ऊपर, आपका इल्तुतमिश के ऊपर, और इल्तुतमिश ने अच्छी तरह से इन्हें परास्त किया और वापस भेज दिया, ठीक है। तो यहाँ देखेंगे कि आपका ये सब जो है आक्रमण हुआ था, तो इसी प्रकार से याद रखना है, यालदोज हो गया है ना, कुबाचा जो है आक्रमण किया। उसके बाद है आपका बाद में, <clears throat> इससे पहले याद रखना है कि आपका इल्तुतमिश से पहले आया था एक शासक जिसके बारे में चर्चा नहीं भी करें तो कोई दिक्कत नहीं है, कि कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद जो है जो है आपका आराम शाह आता है, और आराम शाह जो है वो अच्छा शासक, सॉरी क्षमा चाहूँगा गलत बता रहा हूँ, तो आ, इसके बाद बहराम शाह जो है आपका आराम शाह आएगा, और आराम शाह जो है वो उतना प्रभावी शासक नहीं है, ठीक है। तो उसके बारे में ज़्यादा पढ़ने की बात नहीं है, ठीक है, इतना तो क्लियर करें। देन उसके बाद है पंद्रह बारह सौ पंद्रह ईस्वी में तराइन का के मध्य युद्ध हुआ, और कब तराइन का तृतीय युद्ध कहा जाता है इसे, जो किसके किसके बीच में हुआ आपका यालदोज के बीच और आपका इल्तुतमिश के बीच में, ठीक है, क्लियर हुआ। भारत में पहला मकबरा का निर्माण करवाया किसने, इल्तुतमिश ने। कैसे भाई, जो स्टार्ट कराया था इनके ससुर ने, मतलब कि आपका कुतुबुद्दीन ऐबक ने किसका निर्माण स्टार्ट कराया था आपका कुतुब मीनार का। तो कुतुब मीनार का अगर कार्य किसी ने पूर्ण करवाया तो आपका कौन था, इल्तुतमिश। तो आपका इसलिए पहले मकबरा का निर्माण करा। और मकबरा और गुंबद के निर्माण कार्य क्षेत्र में जो है इल्तुतमिश जो है बहुत आपका आ, मतलब विख्यात है। इल्तुतमिश का प्रमुख विजय देखो भाई, तराइन के तृतीय युद्ध में जो है आपका एल्दौज यालदौज लिख एल्दौज लिखा गया यहाँ, ठीक है, यालदौज को पराजित किया, ठीक है। 1217 में आपका मसूरा के युद्ध में नसरुद्दीन कुबाचा को हराया, कुबाचा को भी हरा दिया, ठीक है, जैसे कि मैंने बताया कि सारे प्रतिद्वंदी को इसने हरा दिया था। उसके बाद है बंगाल विजय में जो है गयासुद्दीन को हराया। फिर उसके बाद है सिंध एवं मुल्तान के विजय में जो है नसीरुद्दीन कुबाचा को फिर से पराजित पराजित किया, ठीक है। उसके बाद है राजपूतों पर विजय प्राप्त की। पंजाब में आपका खोखरों खोखरों का पर विजय, खोखर जो शासक थे उस पर जो विजय प्राप्त किया किसने, इल्तुतमिश ने। तो इसे आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और याद भी कर सकते हैं अच्छी तरीके से। और मेन फैक्ट याद रखना है इसमें छात्रों, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक है। क्या चीज़ आपका तुर्कान चहलगानी, इल्तुतमिश ने 40 जो आपका मतलब तुर्क के प्रमुख लोगों का एक ग्रुप बनाया था जिसका नाम रखा था तुर्कान चहलगानी, और जिसे ही आपका चालीसा संगठन भी कहा जाता था। अब इसके बीच में भी विवाद चालू होगा, ठीक है। तो सारी चीज़ों को अच्छी तरह से पढ़ना है और समझना है। तो यहाँ देख सकते हैं कि तुर्कान चहलगानी नाम का एक दल बनाया जिसका चालीसा दल जिसे कहा जाता था। इसकी स्थापना इल्तुतमिश ने की थी। इसके विश्वास पात्र अमीर होते थे, मतलब बड़े बड़े जितने भी जो है आपका राजा सरदार होते थे उस समय, तो उन सरदारों को क्या किया जाता था आपका इसमें शामिल किया जाता था। कितने लोग होते थे, 40 लोग होते थे ओनली, ठीक है। अब इसके बाद इसके सिक्के देखें तो कौन आपका टंका चांदी का, और आपका जीतल किसका था आपका तांबे का, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला है इल्तुतमिश के उत्तराधिकारी। अब इल्तुतमिश के उत्तराधिकारी से तात्पर्य है कि इल्तुतमिश के बाद ही जो है मेन फैक्ट चालू होता है, लेकिन इसके बाद गयासुद्दीन बलबन के बारे में पढ़ेंगे, लेकिन याद रखिएगा इन्हें भी याद रखना जरूरी है। जैसे कि देखिए रुक आपका रुकुनुद्दीन फिरोज शाह जो था वो इल्तुतमिश का पुत्र था, लेकिन जो है ये प्रशासक उतना बेहतर नहीं था। लेकिन आपका रजिया जो थी इसके बाद जो है शासन में आती है। बहराम शाह इल्तुतमिश की इल्तुतमिश का पुत्र था ये भी। अलाउद्दीन मसूद शाह जो था वो आपका <clears throat> रुकुनुद्दीन फिरोज शाह जो ये है इसका जो है ये पुत्र था, ठीक है। उसके बाद है नसरुद्दीन महमूद शाह, इसे भी याद रखने की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन इस प्रकार से शासक आते हैं जिनके बारे में पढ़ना उतना उचित नहीं है। इसके पश्चात हमारा प्रारंभ होगा क्या आपका रजिया सुल्ताना। तो याद रखिएगा रजिया सुल्ताना जो है आपका क्या करने आती है, प्रशासिका के रूप में सामने आती है। दरअसल बात कुछ इस प्रकार से है छात्रों की रुकमुद्दीन रुकमुद्दीन जो था उसे शासक बना दिया गया, लेकिन आपका अगर कहा जाए कि किसे जो प्रशासन दिया जाना चाहिए तो वो कहा था इल्तुतमिश ने कि रजिया सुल्ताना जो रजिया है मेरी पुत्री है उसे जो है आपका शासन करने देना है इसके पश्चात। लेकिन क्या होता है कि कहीं ना कहीं महिलाओं को जो है शासन के लिए उचित नहीं माना जाता था, लेकिन आज जो है सारी चीज़ें समानताओं पर निर्भर है, सब जो है समान है, किसी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं। वैसे जैसे जैसे मनुष्य की प्रकृति होती है विकास, और जैसे जैसे उसका बौद्धिक स्तर बढ़ते जाता है तो सबको सही दर्जा देने जा, लग जाता है। लेकिन पहले की कुरीतियाँ थी कि महिला जो है शासन नहीं कर पाती, इस इस कुरीतियों के अनुसार जो है आपका क्या हुआ कि आपका रजिया सुल्ताना जो है वो उनको नहीं बनाया गया। लेकिन क्या हुआ कि रजिया सुल्ताना जो है अपना मतलब वापस जो है वापस नहीं, किस प्रकार से आपका शासन में आती है रजिया सुल्ताना। और रजिया सुल्ताना जो है वो आपकी रजिया सुल्ताना दिल्ली की प्रथम और अंतिम महिला शासिका थी जिसने जो है आपका वो लाल कलर का ड्रेस पहन के आती थी और जो है पुरुषों का वेश वेशभूषा में वो आती थी। इस प्रकार से याद रखना है, ठीक है। उसके बाद ये पढ़ सकते हैं कि रजिया जो है वो आपका जला जमालुद्दीन याकूत को प्रोन्नत करके अमीर ए आखुर नियुक्त किया, ठीक है। इस प्रकार के तथ्य याद रख सकते हैं। तुर्की अमीरों ने रजिया का जमालुद्दीन याकूत के प्रेम संबंध बताया, ठीक है। ये जो है प्रेम संबंध दो प्रकार के प्रेम संबंध से फंसी थी, ठीक है। उस प्रकार से कहानी याद रख सकते हैं। रजिया के विरुद्ध षड्यंत्रकारियों का नेता का आपका इख्तियारुद्दीन एतगीन था। इसमें याद रखने वाली बात यह है कि रजिया जो है आपका, रजिया जो ये आपका दिखाई दे रहा है तबर हिंद वाले क्षेत्र का एक सूबेदार था जिसका नाम था अल्तुनिया। यहाँ देख सकते हैं आप जमालुद्दीन याकूत के साथ प्रेम प्रसंग बताया गया। लेकिन याद रखना है छात्रों, आपका अल्तुनिया के साथ इसने विवाह किया था, ये लिखाया होगा, ठीक है। अल्तुनिया से पराजित हुई, पराजित हो गई, लेकिन जो है आपका दोनों ने विवाह कर लिया और विवाह करने के पश्चात जो है इन दोनों की जो है आपका रजिया की हत्या कर दी। अल्तुनिया और रजिया की जो है किसने हत्या कर दी, ये तुर्काने चहलगानी जो है आपका इसी में चालीसा दल के ही लोगों ने जो है आपका षड्यंत्र करके इसकी हत्या करवा दी और जो है आपका शासक आता है अगला जिसका नाम है गयासुद्दीन बलबन। दरअसल गयासुद्दीन बलबन भी एक गुलाम था, एक गुलाम के रूप में जो है आपका, लेकिन गुलाम नहीं, नौकर के रूप में ही जो है ये कार्य करता था। और नौकर के रूप में जब ये कार्य करता था तो आपका ये धीरे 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 जो है प्रशासन सीखता गया। और एंड ऑफ the day एक समय आया कि आपका तुर्काले, तुर्काने चहलगानी यानी चालीसा दल का एक मेंबर बना। उसके बाद जो है आपका गुलाम वंश का एक शासक के रूप में सामने आया। तो इसका नाम अगर कहा जाए तो बहाउद्दीन नाम था इसका, ठीक है। अब ये एक तुर्क था, ठीक है, तुर्क था और इसे ईरानी भी कहा जाता है, आपका ईरान का था तो ईरानी भी इसे कहा जाता है, ठीक है। कई आपका बुक्स में तो या उससे फर्क नहीं पड़ता है, प्रश्न इस प्रकार से नहीं पूछा जाता। फिर उसके बाद याद रखना है कि इसने जो है आपका रक्त एवं लौह की नीति अपनाई। दरअसल बात कुछ इस प्रकार से है कि ये अगर कहा जाए दिल्ली सल्तनत में सबसे क्रूर शासक के रूप में सामने आता है। कैसे कि इसने जो है जब ये प्रशासन में बैठा तो इसने पाबोस की प्रथा चालू की, ठीक है, सिजदा एवं सजदा एवं पाबोस की प्रथा, मतलब कि जो भी इसे देखे उसके सामने जो है वो अपना सर झुका ले। और जो है आप पाबोस से तात्पर्य है पैर का जो है पैर को चूमने से इसका तात्पर्य है, तो पैर को इसका चूमे, तो इस प्रकार की इसकी नीति रही। और जो है आपका याद रखना है कि यहाँ से हमेशा प्रश्न पूछता है कि इसने लाहौर रक्त की नीति लागू की। अब जो है इसने एक सैन्य विभाग बनाया, सैन्य विभाग का नाम रखा दीवाने अर्ज, जो कि प्रश्न पूछा जाता है, ठीक है। आप जो है सबसे मतलब बेहतरीन, बेहतर तो नहीं कहा जा सकता, लेकिन सैन्य विभाग का संगठन इसके समय में बहुत ही बेहतर था। और जो चालीसा दल था जो तुर्काने चहलगानी बनाया गया था किसके द्वारा, इल्तुतमिश के द्वारा, उसको जो है इसने जो है आपका बंद करा दिया, ठीक है। आगे बढ़े, अगला है विशेष कि बलबन ने पाबोस और सिजदा की प्रथा चलाई, ठीक है। नवरोज नामक त्यौहार, नवरोज नामक त्यौहार किसने चलाया, प्रश्न पूछा जा चुका है, ठीक है। तुर्काने चहलगानी को भंग कर दिया, जैसे मैंने बताया। पुत्रों का नाम फारसी राजाओं के रूप में रखा। बारह सौ छियासी में अपने बड़े पुत्र महमूद के मृत्यु, दरअसल इसका कोई, इसकी कोई हत्या नहीं की, इसने जो है आपका अपने बड़े बेटे के जो आपका आ, मतलब मृत्यु के पश्चात उसके दुख में जो है इसने अपने प्राण के त्याग कर दिए। फिर दरबारी कवि याद रखना है अमीर खुसरो और अमीर हसन, ठीक है, इनके बारे में सारी चीज़ें चर्चा करेंगे आगे में, बहुत सारे आपको इसमें मिलेंगे। तो बल बलबन के राजस्व का, राजत्व का सिद्धांत अगर देखा जाए तो इस प्रकार से पढ़ा जा सकता है कि राजत्व का सिद्धांत फारस के से ग्रहण किया था। कहाँ से ग्रहण किया था? फारस से। मैंने बताया कि प्रशासन में बहुत ही सकुशल था और जो है ये किसी को भी नहीं छोड़ता था भाई। इसके भाई जो है इससे जो है इसके सामने आके नॉर्मल जैसे अपने बड़े भाई के सामने क्या जाओगे, जाओगे तो क्या बोलेगा, भैया नमस्ते या हाय हेलो भैया, ऐसे बोलोगे ना, तो उतना ही कर दिया तो उसका जो है वो सर कलम करवा दिया। इस प्रकार से अगर कहानियों में पढ़ोगे तो देखने को मिलेगा, ठीक है। उसके बाद है सुल्तान को नियाबत ए खुदाई जिल्ले इलाही, याद रखिएगा जिल्ले इलाही आपने इलाही, इलाही होगा अल्लाह लिखा है इसमें, लेकिन याद रखिएगा कि जिल्ले इलाही कहा कह, करवाता था अपने आप को, अपने आप को सीधा बोलता था कि मैं आपका ईश्वर का भेजा गया एक दूत हूँ, ठीक है, इस प्रकार से, ठीक है। उसके बाद है आपका क्या दिया, वंशावली पर अत्यधिक बल दिया, सही है, ठीक है। इसका राजस्व सिद्धांत नस्लवाद पर आधारित था, बिल्कुल सही है, नस्लवाद पर आधारित था, बिल्कुल सब चीज़ों को देखता था। तो इतने कंटेंट्स आप इसे अच्छी तरह से याद कर सकते हैं। और न्यायप्रिय था ये, ठीक है, न्याय पर बहुत ही बल देता था। बताया ना कि ये क्रूर भी था और साथ में प्रशासन करने में बहुत ही कुशल था, क्योंकि एक नौकर से जो है बड़ा आदमी बनता है, ज़मीन से ऊपर जाता है तो सारी पहलुओं को जानता है अच्छी तरह से, इसीलिए जो है इसने अपना प्रभुत्व अच्छी तरह से बनाया और जिल्ले इलाही की उपाधि इसने धारण की। आखिरी जो अंतिम शासक आते हैं कैकुबाद और क्यूमर्स, जिनके बारे में ज़्यादा नहीं पढ़ना है, इसमें याद रखना है सिर्फ <clears throat> कि आपका कैकुबाद एवं क्यूमर्स की हत्या खिलजी वंश की स्थापना हो गई और खिलजी वंश की स्थापना के समय कौन आया आपका जलालुद्दीन, सॉरी आपका जलालुद्दीन खिलजी, ठीक है। तो इस प्रकार से याद रखना है। आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ से प्रारंभ होता है हमारा प्रश्न, जिसे हम आराम से फटाफट करते हैं, ठीक है। तो गुलाम वंश का प्रथम शासक कौन था? जैसे कि मैंने बताया कि गुलाम वंश का प्रथम शासक कहा जाए तो आपका कुतुबुद्दीन ऐबक। क्लियर है? प्रश्न देखो इस प्रकार से पूछा गया और बहुत सारी परीक्षाओं में से पूछा गया है। दिल्ली सल्तनत का कौन सा सुल्तान लाख बख्श के नाम से जाना जाता था? तुरंत आंसर लगाओ, लाख बख्श, हातिम और आपका <clears throat> चंद्रमुखी के नाम से प्रसिद्ध कुतुबुद्दीन ऐबक। क्लियर है? आगे बढ़े। अगला है हमारा कि कुतुबुद्दीन ऐबक की राजधानी थी। कुतुबुद्दीन ऐबक की राजधानी दिल्ली नहीं थी, कुतुबुद्दीन ऐबक की राजधानी थी लाहौर। याद रखना है, क्लियर सारी चीजें दिख रही है सामने। अगला है कि सुल्तान कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु कैसे हुई? तो उनके, उनके एक महत्वाकांक्षी कुलीन व्यक्ति के कपट से छुरा मारकर हत्या कर दी, बिल्कुल सही नहीं है। पंजाब पर अधिक जमाने के लिए, सॉरी अधिकार जमाने के लिए गजनी के शासक ताजुद्दीन यालदौज के साथ हुए युद्ध में उनकी मृत्यु हो गई, बिल्कुल गलत है। बुंदेलखंड के किले कलिंजर के घेरा डालते समय, बिल्कुल कुछ ऐसा नहीं है। चौगान एवं क्रीना, हाँ ये तो है भाई, इनकी मृत्यु हो गई थी, बताया था ना 1210 में। कब हुई थी? 1210 में चौगान खेलते खेलते गिर गए थे और एक्सीडेंट हो गई भाई, मृत्यु हो गई। अगला बढ़े, ढाई दिन का झोपड़ा क्या है? ढाई दिन का झोपड़ा एक मन, आपका मस्जिद है। क्या है आपका? एक मस्जिद है, जो कि कहाँ है आपका? अजमेर में है। आगे बढ़े, अगला है हमारा प्रश्न, निम्नलिखित में से किसने प्रसिद्ध कुतुब मीनार के निर्माण में योगदान नहीं दिया? ओके, that is थोड़ा सा कंफ्यूजन वाला है, लेकिन कंफ्यूज नहीं होना है इसमें, ठीक है। कुतुबुद्दीन ऐबक स्टार्ट करवाया, इल्तुतमिश कंप्लीट कराया, गयासुद्दीन तुगलक नहीं है, फिरोज शाह तुगलक सही है। तो आपका गयासुद्दीन तुगलक इसका आंसर होगा, जो कि बिल्कुल किसी प्रकार से योगदान नहीं दिया। फिरोज शाह तुगलक से याद रखना है कि फिरोज शाह तुगलक ने कुतुब मीनार जब जर्जर होने लग गया था तो इसका डेंटिंग पेंटिंग करवाया था, <laughs> मतलब इसका थोड़ा आपका जीर्णोद्धार कराया था किसने? फिरोज शाह तुगलक ने। आगे बढ़े, अगला है हमारा, निम्नलिखित में से किसने दिल्ली को सल्तनत की राजधानी के रूप में स्थापना की? किसने की भाई? इल्तुतमिश ने की, ठीक है। आगे बढ़े, अगला है, निम्नलिखित में से कौन सी इल्तुतमिश के राज्यकाल में सल्तनत की राजधानी थी? दिल्ली थी भाई, इल्तुतमिश के समय में दिल्ली थी ना, बताया। अगला है, दिल्ली का प्रथम मुस्लिम शासक कौन था? दिल्ली का प्रथम मुस्लिम शासक आप इसमें से क्या लगाओगे? तो इल्तुतमिश, ठीक है, प्रथम मुस्लिम शासक। आगे बढ़े। अगला है, गुलाम का गुलाम किसे कहा जाता है? मैंने बताया कि कुतुब, आपका मोहम्मद गौरी का गुलाम कुतुबुद्दीन ऐबक, और कुतुबुद्दीन ऐबक का गुलाम कौन? इल्तुतमिश, ठीक है। तो इल्तुतमिश भी गुलामों का गुलाम कहलाता था, इसीलिए जो है आपका इसका आंसर हो जाएगा इल्तुतमिश। आगे बढ़े, ठीक है, बलबन में कंफ्यूजन नहीं होना, बलबन एक नौकर था, ठीक है। आगे बढ़े, निम्नलिखित में से कौन मध्यकालीन भारत की प्रथम महिला शासिका थी? ओके, रजिया सुल्ताना, ठीक है। तो रजिया सुल्तान क्या थी आपका? प्रथम शासिका थी। और बाद में क्या हुआ, वो आपका चालीसा दल गुंडों में, सॉरी क्षमा चाहूंगा, आपका चालीसा दल में फंस गई, ठीक है। आगे बढ़े, अब गुंडों में फंस गई वाला गाना मत सुनने लग जाना भाई, ठीक है। अगला प्रश्न की ओर देखते हैं। मंगोल आक्रमणकारी चंगेज खां भारत की उत्तर पश्चिमी सीमा पर निम्न में से किसके काल में आया था? ये समझने वाला क्वेश्चन है, याद रखिएगा। आपका एक शासक था जिसका नाम था जियाउद्दीन मकबरनी। क्या नाम था? जियाउद्दीन मकबरनी। अब देखें यहाँ, इसमें एक कहानी फिर से बना लेते हैं। ये प्रश्न देखो, देखने को मिल गया है जिसकी कहानी की चर्चा अभी तक के हमने की नहीं। दरअसल बात कुछ इस प्रकार से है कि यहाँ चंगेज खां का क्षेत्र था और चंगेज खान जो है वो दौड़ा रहा था किसे, मतलब किसके पीछे पड़ा था? जियाउद्दीन मकबरनी। यहाँ लिख देता हूँ जियाउद्दीन आपका मकबरनी, इस टाइप से याद रखना है, जेडीएम याद रख सकते हैं, ठीक है। जियाउद्दीन मकबरनी, और जियाउद्दीन मकबरनी भाग क्या है इल्तुतमिश के पास, और इल्तुतमिश जो है उसका स्वागत करता है, उसे आराम देता है, उसे रहने के लिए जगह देता है, लेकिन बाद में उससे पूछ बैठता है कि भाई आए क्यों? तो आया इसलिए था, बताता है कि चंगेज़ खां मेरे पीछे पड़ा हुआ है मेरे को मारने के लिए। तो बोलता है भैया क्षमा चाहूँगा, आप यहाँ से जाओ, चंगेज़ खान से कौन लड़े, क्योंकि चंगेज़ खान का जो शासन रहा है, चंगेज़ खान की जो नीति रही है वो कुछ इस प्रकार से रही है कि बिल्कुल जो है आपका मार काट की नीति रही है, वो सीधा गल गले काटने में जो विश्वास रखते थे वो। तो इस प्रकार से याद रखना है कि आपका चंगेज़ खान के समय में इल्तुतमिश जो है भारत में दिल्ली सल्तनत में शासन कर रहा था, ठीक है। ये तो चौगान खेलते हुए खत्म हो गए क्या, ठीक है। तो क्या हो जाएगा आपका चंगेज़ खान के भारत में उत्तर पश्चिमी सीमा पर कौन था आपका? इल्तुतमिश। किसको दौड़ा दिया था चंगेज़ खान? आपका जियाउद्दीन मकबरनी को। क्लियर है, आगे बढ़े। रजिया बेगम, ओके, सत्ताच्युत करने में किसका हाथ था? ओके देख लेते हैं भाई, ठीक है। तो याद रखिएगा किसका था, मंगोलों का तो नहीं था, अरबों का नहीं था, तो अफगानों का भी नहीं था, किसका हो जाएगा आपका? तुर्कों का था। क्लियर है, आगे बढ़े।
अगला है चौदह चौदह नंबर प्रश्न है, दिल्ली के सुल्तान बलबन का पूरा नाम था क्या था? ओके ठीक है, तो याद रखिएगा बलबन का पूरा नाम था गयासुद्दीन बलबन। क्या नाम था? गयासुद्दीन बलबन। आगे बढ़े, अगला प्रश्न है हमारा, दिल्ली के किस सुल्तान ने विषय में कहा गया कि उसने रक्त और लौह की नीति अपनाई? किसने कराई? बलबन ने कराई, बताया था मैंने डिटेलिंग के समय। आगे बढ़े, किस दिल्ली सुल्तान ने रक्त और लौह की नीति चलाई? फिर से बताया, उसी प्रश्न का दृष्टिकोण बदल दिया है, बलबन ने कराई। आगे बढ़े, अगला है, नीचे दिए गए व्यक्त को व्यक्त दिए गए हैं, एक को कथन ए और दूसरे को कथन आर कहा गया है। ठीक है भाई, बलबन ने अपने शासक को शक्तिशाली बनाया और सारी सत्ता अपने हाथ में केंद्रीकृत कर ली। ठीक है भाई, वह उत्तर पश्चिम सीमा को मंगोल आक्रमण से सुरक्षित करता था। ठीक है, तो आंसर देखते हैं, देखते हैं कथन और कारण को समझते हैं। ए और आर सही, दोनों सही है और ए समुचित व्याख्या है, ऐसा तो नहीं लग रहा है, ऐसा कुछ नहीं है। ए आ और आर दोनों सही है, किंतु ए समुचित व्याख्या आर नहीं है, तो ये आंसर हो जाएगा भाई इसका। इस पर गौर करिएगा आराम से। ठीक है, तो प्रश्न द्वारा जो है इसका डाउट क्लियर हो जाएगा आपका। अगला है, अपनी शक्ति को समेकित करने के बाद बलबन ने भव्य उपाधि धारण की। किसकी धारण किया आपका? जिल्ले इलाही की। ठीक है, आगे बढ़े। अगला प्रश्न है हमारा, वह प्रथम मुस्लिम शासक कौन था जिसने शासन के सिद्धांत को राजाओं के ईश्वरीय अधिकार सिद्धांत से समान प्रतिपादित किया? तो याद रखिएगा बलबन ही अपने आप को क्या बोलता था, मैं ईश्वर का एक क्या हूँ, आपका दूत हूँ और एक आपका अवतार हूँ, इस प्रकार से बताता था। अगला है, निम्नलिखित में से किसने भारत में प्रसिद्ध फारसी त्योहार नवरोज को प्रारंभ किया? तो याद रखिएगा बलबन ने ही स्टार्ट किया। तो इस प्रकार से प्रश्न पूछे गए हैं और पूछे जा भी सकते हैं, तो ये सारी चीज़ें याद होना हमारे लिए अनिवार्य है। ठीक है, आशा करता हूँ इतनी सारी आप बातें आप लोग को समझ में आई होगी। यहाँ देख सकते हैं ये आप लोगों के लिए प्रश्न है जिसका उत्तर जो है आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है। इसी के साथ जो है आपका छात्रों एक बार पढ़ देता हूँ इसे। निम्नलिखित में से कौन सा कथन बलबन के संबंध में नहीं है? उसने आपका नियामत खुदाई के सिद्धांत का प्रतिपादन किया था, उसने इक्तेदारी व्यवस्था का प्रारंभ किया था, तुर्कान चहलगानी का प्रभाव समाप्त किया, उसने बंगाल के विद्रोह का दमन किया। तो जो है आपका सही नहीं है वो चुनना है आप लोग को। इसका आंसर सोच और समझ के दीजिएगा। आशा करता हूँ इतनी सारी चीज़ें आप लोग को समझ में आई होगी। इसी के साथ इजाज़त चाहूँगा। जय हिंद, जय भारत।